आज की ये वीडियो माइक्रोफ एक्सेस को लेकर के है और खास वर पर अगर आप एक्सेस में अगर 2007 यूज करते हैं हाला कि मैंने यहां पर 2021 यूज किया हुआ है और देख सकते हैं यहां पर क्या-क्या फील्ड डाला है यह आईडी है जो कि प्राइमरी की है फिलाल इस आज दिखी क्लास का नियम और बच्चों के नाम पर मैंने पहले ही अंटर करवा लिये हैं और यहां पे subject 1, 2, 3 ऐसे करके marks आते चले जाएंगे तो यह हो गया subject 1, 2, 3, 4, 5 के marks यहां पर आ जाएंगे तो सारे ही बच्चों के marks यहां पर हम एंटर करवा लेते हैं ताकि आसानी के स सीधा form view के अंदर ही calculate करने वाले हैं तो ये चीज़ ध्यान रखेगा आज का topic जो है आज का जो main point है वो यही है कि हम सीधा कहा calculate करेंगे form के अंदर जाके calculate करेंगे ठीक है तो ये हो गया और ये last बचा हुआ है इसको हम यहाँ पर entry करवा लेते हैं जो भी यहाँ पर marks वगर आ करना कोई बहुत मुश्किल काम ठोड़ेना है लेकिन दिक्कत यह है कि हम इसे form view में करेंगे तो create पे जाएंगे और create पे जाने के बाद यहां से form design पे चलेंगे और यहां से add existing list मिल जाएगा तो हम यहाँ पर जो है एक एक करके सारे जो field है उनको लेके आएंगे तो यह दो field है उन सारे fields को जो है यहां पे लेके आजाएंगे ठीक है अब करना क्या है करना यह है हमें कि यहां से जो है इसको मैं यहां से थोड़ा चोटा कर लेता हूं और इसको यहां से थोड़ा बड़ा रखाऊंगा यह हो गया अब यहां पर जो है क्या करना है एक text box insert करना है तो पर, प्रॉप्टी शीट आपको दिखाई पड़ी रहा होगा, अब जैसे प्रॉप्टी शीट में आता है, तो यहां पर देखें, यह लिक्षा वहा आ रहा है, इसको हटा देजिएगा, यहाँ पे करियेगा total टी ओ टी एल यह टोटल कर दिया अब इसको भी यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर भी आपको क्या लिखना है total लिखना है तो यहाँ पर ध्याम दिजिएगा इसको मैं थोड़ polarized और बड़ा करता हूं तiles के आपको clearly दिखाई पड़े अब यहां पर आते हैं तो यहां पर भी हमें नाम देखना होगा कि यहां पर क्या नाम रखा गया है तो इस पर पहले बाहर क्लिक करते हैं फिर यहां पर आते हैं सब्जेक फाइप है यहां पर तो ठीक है यहां पर भी ठीक ही है तो अब हम क्या करेंगे ना यहां पर calculate करेंगे calculate कैसे होगा तो यहां पर right click करेंगे और right click करके यहां पर कई तरीकों से calculate किया जा सकता है लेकिन मैं आपको बताता हूँ यह built event जो आ रहा है आप यहां से जा सकते हैं लेकिन अब फिलहाल हमें करना क्या यहां पर click करके अधर्स पे जाके यहां पर आपको दिखाई पड़ा होगा click कीजिए और click करके यहां पर all पे रहते हुए और यहां पर control source पे जाके यह three dots पे click कीजिगा जैसे click करेंगे यह window open हो जाएगी expression builder वाली अब आपको क्या करना है यहां पर square bracket के अंदर लिखना है SUB1 क्योंकि पहला subject है फिर यहां पर करिएगा SUB2 फिर इसको close कीजिगा फिर यहां करिएगा SUB3 यह हो गया फिर यहां करिएगा SUB4 फिर यहां पर SUB5 यहां लास्ट बचा हुआ है 5 हमारे पास तो यह 5 को भी हमने यहां पर दे दिया है OK कर दिया OK करने को पर यहां से view पर click करना है और जैसे view पर click करेंगे तो आप देखेंगे कि यह total भी add होता हुआ नजर आ रहा है आ रहा है कि नहीं आ रहा है देखेंगे यह total हो रहा है अब इसमें जो है जो भी changes करेंगे उसके हिसापते यह total भी change हो जाएगा जैसे माल यहां 88 कर दिया तो यह total भी automatic change होगा देखेंगे यह change भी हो रहा है ठीक है और जितने भी students हैं उनका automatic ये सारा कुछ calculate होता रहेगा ठीक है ठीक है कितना असान है इसको करना और ये Microsoft practice में directly अगर आपको task दे दिया जाता है form view में करने के लिए तो थोड़ी से दिक्कत तो होगी लेकिन आप अगर इस चीज़ को follow करेंगे तो बहुत अच्छे से क सब्सक्राइब करना ना भूनेगा थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो